नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है TOP Gk MCQ सीरीज, और इस सीरीज का आज हम 20वां पार्ट यहाँ पे कवर करेंगे। इस सीरीज में हम एग्जाम में बार-बार पूछे जाने वाले प्रश्नों को पूरी डिटेल के साथ यहाँ पे कवर करते हैं। सभी क्वेश्चन आपसे किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए होते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होते हैं, इनको हम पूरे एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ कवर करते हैं, जिससे आपका साथ-साथ में रिवाइज भी हो जाता है और आपके क्वेश्चंस के कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाते हैं। साथ में आपको एनसीईआरटी के फैक्ट्स भी यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। अगर आपने इससे पहले की क्लासेस को नहीं देखा है, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस जैन तीर्थंकर के अनुयायी निग्रंथ या निर्ग्रंथ कहलाए? तो कहीं पर निग्रंथ लिखा जाता है, कहीं पर निर्ग्रंथ लिखा जाता है। ये किसके अनुयायियों को कहा गया? ये कहा गया पार्श्वनाथ के अनुयायियों को। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। जैन धर्म में टोटल 24 तीर्थंकर हुए हैं, जिनमें 23वें तीर्थंकर कौन थे? पार्श्वनाथ थे। क्रम पूछा जाता है। इनको लेकर दो तीन क्वेश्चन हैं जो आपको याद करना है। पहला, इनके अनुयायियों को निग्रंथ कहा गया। दूसरा, जैन धर्म में आप जानते हैं पांच महाव्रत हैं, ठीक है। पांच महाव्रत कौन कौन से हैं? अहिंसा, सत्य, अपरिग्रह, असत्य और ब्रह्मचर्य। इन पांच में से जो पांचवा वाला है ब्रह्मचर्य, इसे किसने दिया था? महावीर स्वामी ने दिया। बाकी के जो आपके चार हैं, इनको किसने दिया? इनको दिया है पार्श्वनाथ ने। तो ये आपको पूछे जाते हैं कि महावीर स्वामी ने कौन सा वाला जोड़ा, ये आपको याद करना है, ठीक है। एक और क्वेश्चन आपको याद करना है पार्श्वनाथ को लेकर के, इनको निर्माण की प्राप्ति सम्मेद शिखर पर हुई है। ये भी जैन धर्म का एक प्रमुख तीर्थ स्थल है सम्मेद शिखर, यहीं पर पार्श्वनाथ को निर्माण की प्राप्ति होती है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, भारत की सबसे बड़ी तटीय झील कौन सी है? तो भारत की सबसे बड़ी तटीय झील, जिसे हम लैगून झील भी कहते हैं, यह है आपकी चिल्का झील। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। भारत की सबसे बड़ी तटीय झील यानी जो समुद्र से आपकी लगी हुई है, तो ये कौन हो जाएगी? चिल्का झील हो जाएगी। ये भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की तटीय झील भी है, इसको आपने याद करना है, ठीक है। ये तो तटीय झील की बात है। अगर आपसे अंतःस्थलीय वाली की बात करेगा यानी जो समुद्र से नहीं लगी है, तब आप बताएंगे सांभर झील। सांभर झील जो आपके राजस्थान में है, ये भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की अंतःस्थलीय झील है, ठीक है। तटीय में पूछेगा तो चिल्का झील आंसर हो जाएगा, ठीक है।
चिल्का झील को लेकर के एक क्वेश्चन और याद करना है। भारत के कई सारी जो जगहें हैं वो रामसर सूची में शामिल हैं। भारत की पहली साइट जो रामसर सूची में शामिल हुई उसमें एक थी आपकी चिल्का झील। 1981 में पहली बार भारत की जो स्पेशल जगह है, दो स्पेशल जगह, एक आपकी चिल्का झील था और एक राजस्थान का केवलादेव नेशनल पार्क, इन दोनों को 1981 में रामसर सूची में शामिल किया गया था। ठीक है, तो इसको भी याद करना है, क्वेश्चन बन जाता है। चिल्का झील आपके उड़ीसा में आती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस द्वीप को अग्नि द्वीप के नाम से जाना जाता है? तो किसे कहा जाता है अग्नि द्वीप? ये बोला जाता है आइसलैंड को। जो आइसलैंड है इसे अग्नि द्वीप के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होंगे। द्वीपों को लेकर के एक क्वेश्चन आपसे बहुत बार आता है, दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप कौन है? तो दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप है ग्रीनलैंड द्वीप। ठीक है, ये किस महासागर पे पड़ता है? ये आपके उत्तरी अटलांटिक महासागर पे पड़ता है। इसको आपने याद करना है। दूसरा, दुनिया का दूसरे नंबर का सबसे बड़ा द्वीप कौन है? तो दूसरे नंबर का सबसे बड़ा द्वीप है न्यू गिनी। इसका नाम भी याद करेंगे, ये आपके प्रशांत महासागर में पड़ता है। दुनिया का तीसरे नंबर का सबसे बड़ा द्वीप कौन है? तीसरे नंबर पे आता है बोर्नियो द्वीप, ये भी प्रशांत महासागर में पड़ता है। बोर्नियो दुनिया का तीसरे नंबर का सबसे बड़ा द्वीप है, लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन बनेगा एशिया का सबसे बड़ा द्वीप का नाम बताइए तो आंसर होगा बोर्नियो द्वीप। इसको भी आपने याद करना है। ठीक है, दुनिया में ग्रीनलैंड, दूसरे नंबर पे न्यू गिनी, तीसरे नंबर पे बोर्नियो, लेकिन बोर्नियो एशिया में नंबर वन पर है। ठीक है, ये भी प्रशांत महासागर पर है। एक और क्वेश्चन बनता है, हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप का नाम बताइए। तो हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप वो है आपका मेडागास्कर। इसको भी याद करना है। मेडागास्कर दुनिया का चौथा सबसे बड़ा द्वीप है, लेकिन हिंद महासागर में है और हिंद महासागर का सबसे बड़ा है। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम की शुरुआत किस वर्ष में की गई थी? तो देखिए, अंतरिक्ष कार्यक्रम की शुरुआत भारत में 1962 में होती है। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन बनता है, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक किसे माना जाता है? तो ये माना जाता है विक्रम साराभाई को। ठीक है, जो डॉक्टर विक्रम साराभाई हैं इन्हें भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक माना जाता है। इनके द्वारा 1962 में भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति का गठन किया गया था। किसने किया था? साराभाई के द्वारा किया गया। बाद में इसी का दोबारा से पुनर्गठन किया गया 1969 में और तब बनी इंडिया की स्पेस एजेंसी इसरो। तो इसको भी आपने याद करना है। ठीक है, क्वेश्चन बनेगा कार्यक्रम की शुरुआत, आप बताएंगे 62। क्वेश्चन बनेगा कार्यक्रम का जनक, आप बताएंगे विक्रम साराभाई। ठीक है, इसरो का गठन कब हुआ? 1969 में। नेक्स्ट है, इंटरनेट पर उपलब्ध होने वाला पहला भारतीय समाचार पत्र कौन सा है? तो इंटरनेट पर आने वाला पहला भारतीय समाचार पत्र है आपका द हिंदू। ये 1995 से इंटरनेट पर उपलब्ध है।
वन महोत्सव की शुरुआत किसने करी थी? तो देखिए वन महोत्सव दो क्वेश्चन बनते हैं इसको लेकर के कि इसकी शुरुआत कब की गई और इसकी शुरुआत किसने करी, बस यही दो क्वेश्चन बनते हैं। कब पूछेगा तो 1950 बताएंगे और किसने पूछेगा तो के एम मुंशी का नाम आप बताएंगे। कन्हैयालाल माणिकलाल मुंशी के द्वारा वन महोत्सव की शुरुआत करी गई। ये उस समय भारत के कृषि मंत्री थे, ठीक है। नेक्स्ट है, जीएसटी परिषद के अध्यक्ष निम्न में से कौन होते हैं? तो जीएसटी परिषद को लेकर भी क्वेश्चन आता है। एक क्वेश्चन बनते हैं जीएसटी परिषद को लेकर के और कुछ क्वेश्चन बनते हैं आपके जीएसटी को लेकर के, दोनों को यहां पर देखेंगे, ठीक है। पहले जीएसटी परिषद की बात करते हैं। जीएसटी परिषद का गठन 12 दिसंबर 2016 में किया गया था, ठीक है। जीएसटी परिषद में टोटल कितने मेंबर्स होते हैं? इसमें टोटल 33 मेंबर होते हैं, ठीक है। 28 राज्य हैं जो भारत के, उनके 28 वित्त मंत्री, इसके अलावा दिल्ली, पुडुचेरी और जम्मू कश्मीर, इनके वित्त मंत्री यानी कि तीन और जुड़ जाते हैं। इसके बाद जो केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री होते हैं वो इसमें शामिल होते हैं और फिर जो केंद्रीय वित्त मंत्री होते हैं वो इसमें शामिल होते हैं। तो टोटल कितने मेंबर्स होते हैं? टोटल 33 मेंबर होते हैं। इसका अध्यक्ष कौन होगा? इसका अध्यक्ष वित्त मंत्री होते हैं। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर होगा। जो भारत के वित्त मंत्री होते हैं वही इसकी अध्यक्षता करते हैं। क्वेश्चन बनता है। 33 मेंबर होते हैं परिषद में, कौन कौन है मैंने सारे आपको यहां पर बता दिए, क्योंकि कई बार हो सकता है क्वेश्चन बन जाए कि इनमें से कौन जीएसटी परिषद में शामिल नहीं होता, ऑप्शन दे देगा आरबीआई गवर्नर, तो ये शामिल नहीं है, ठीक है। अब बात करते हैं जीएसटी के बारे में, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा वित्त मंत्री। जीएसटी की बात करें, गुड्स एंड सर्विस टैक्स इसका पूरा नाम है। यह एक प्रकार का इनडायरेक्ट टैक्स है, यानी कि अप्रत्यक्ष कर है। भारत में इसे 1 जुलाई 2017 से लागू किया गया है, इसको भी याद करना है, ठीक है। इसके लिए कौन सा संशोधन किया गया था संविधान में? 101वां संशोधन इसके लिए किया गया था। दुनिया में सबसे पहले जीएसटी किसने लागू किया था, यह भी पूछा जाता है। दुनिया में सबसे पहले फ्रांस ने इसे लागू किया था। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति होती है? यानी जो सीएजी होते हैं भारत के, इनकी नियुक्ति कौन से आर्टिकल के तहत होती है? इनकी नियुक्ति कौन करते हैं? भारत के राष्ट्रपति करते हैं। और किस आर्टिकल के तहत? 148 आर्टिकल के तहत। जो ये सीएजी होते हैं, जो संसद की एक समिति है, लोक लेखा समिति, उसके लिए मार्गदर्शक के रूप में कार्य करते हैं, मित्र के तौर पर काम करते हैं सीएजी। ये क्वेश्चन भी बनता है कि सीएजी या फिर ऐसा क्वेश्चन बनाता है लोक लेखा समिति का मार्गदर्शक, गाइड, मित्र कौन होता है, उसकी आंख, कान, नाक कौन होता है? सीएजी होता है, ठीक है।
इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। सीएजी को लेकर के दो क्वेश्चन आपने याद करने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर में बन सकते हैं। पहला क्वेश्चन है सीएजी का कार्यकाल कितना होता है? तो इनका कार्यकाल 6 और पैंसठ वर्ष का होता है, यानी कि या तो 6 वर्ष का कार्यकाल होगा या पैंसठ वर्ष की उम्र तक इनका कार्यकाल होगा। और दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्ट, सीएजी को लेकर के एक फेमस स्टेटमेंट दिया गया था कि भारतीय संविधान में सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई अधिकारी है तो वो सीएजी है। ये स्टेटमेंट किसने दिया था? बी आर अंबेडकर ने दिया था। क्वेश्चन बनेगा, बी आर अंबेडकर ने किसे भारतीय संविधान के तहत सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी माना? उन्होंने कैग को माना, सीएजी को माना, ठीक है। या फिर सीधा कथन ही उनका क्योट कर देगा वहां पर कि भारतीय संविधान में सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी सीएजी है, यह कथन किसका है? तो यह कथन अंबेडकर का है, ठीक है। नेक्स्ट है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के निम्न में से किस समिति के अध्यक्ष नहीं थे? तो संविधान सभा और इसके लिए जो जो समितियां बनाई गई थी उनको लेकर लगातार क्वेश्चन आपके आते रहते हैं और हम भी इनको यहाँ पे कवर करते रहते हैं और साथ साथ में जो सारे आपके क्वेश्चंस होते हैं इससे जुड़े हुए यहीं पर डिस्कस भी कर लेते हैं ताकि आपकी एक साथ सारी समितियां भी यहाँ पर रिवाइज होते हुए चलें। तो इनको नोट करते हुए आप जरूर चलें। तो देखिए, राजेंद्र प्रसाद की अगर हम बात करें, ये किस समिति के अध्यक्ष नहीं थे? ये अध्यक्ष नहीं थे अल्पसंख्यक समिति के। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए, हमारे संविधान में एक समिति बनाई गई थी मौलिक अधिकारों के लिए, अल्पसंख्यकों के लिए और जनजातीय क्षेत्रों के लिए एक परामर्शदाता समिति बनाई गई थी, ठीक है, जो सलाहकार समिति थी इन सारी चीजों के लिए, अल्पसंख्यकों के लिए, मौलिक अधिकारों के लिए और जनजातीय क्षेत्रों के लिए। इस समिति के जो अध्यक्ष थे वो सरदार पटेल थे और इस परामर्शदाता समिति के तहत दो उप समिति बनाई गई थी, ठीक है, दो उप समिति। एक उप समिति मौलिक अधिकारों के लिए थी और एक उप समिति अल्पसंख्यकों से रिलेटेड थी। जो मौलिक अधिकारों की समिति है, है ये किसके अंडर में? पटेल के अंडर में जो ये उप समितियां बनी हैं। मौलिक अधिकार से रिलेटेड जो समिति थी इसके अध्यक्ष थे जे बी कृपलानी, ठीक है। और जो अल्पसंख्यकों से रिलेटेड उप समिति थी इसके अध्यक्ष थे एच सी मुखर्जी। तो इसको आपने याद करना है, इसके अध्यक्ष एच सी मुखर्जी थे और ये किसके अधीन थे? ये सरदार पटेल के अधीन थे। तो सीधा आंसर हो जाएगा इसके अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद नहीं थे, ठीक है। जो जनजातीय क्षेत्रों वाली उप समिति थी उसके अध्यक्ष गोपीनाथ बरदई थे। इसको भी आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें किस किस समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, प्रक्रिया नियम समिति के थे, संचालन समिति के थे, वित्त और कर्मचारी समिति के थे। इसके अलावा राष्ट्रीय ध्वज समिति के अध्यक्ष भी कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट समितियां जो पेपर में आती हैं उनको नोट कर लीजिए। संघीय संविधान समिति, इसके अध्यक्ष कौन थे? अगर संघीय के बारे में पूछेगा संविधान समिति, इसके अध्यक्ष थे नेहरू। प्रांतीय संविधान की बात करेगा तब अध्यक्ष थे पटेल, ठीक है।
संघ समिति, इसके अध्यक्ष कौन थे? इसके अध्यक्ष भी नेहरू थे। प्रारूप समिति सबसे इंपॉर्टेंट थी, इसके अध्यक्ष अंबेडकर थे, इसको आपने याद करना है, ठीक है। क्वेश्चन यहां से बनते हैं। नेक्स्ट है, ब्रिटिश भारत में कानून निर्माण प्रक्रिया में भारतीय प्रतिनिधियों को शामिल करने की शुरुआत किस अधिनियम के द्वारा की गई थी? तो भारत के प्रतिनिधियों को भी शामिल किया जाएगा कानून निर्माण प्रक्रिया में, इसकी व्यवस्था 1861 का जो भारत परिषद अधिनियम था इसके तहत की गई थी। इसको आपने याद करना है, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। इसके तहत तीन इंपॉर्टेंट बातें की गई थी। पहला, भारतीय जो प्रतिनिधि हैं इनको शामिल किया जाएगा। दूसरा, इसी अधिनियम के तहत जो विभागीय प्रणाली थी, पोर्टफोलियो सिस्टम, इसे शुरू किया गया। और तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट, इसी अधिनियम के तहत जो इंडिया का वॉइसरॉय था इसको पहली बार अध्यादेश जारी करने की शक्ति दी गई। क्वेश्चन बनता है, वाइसरॉय को या गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति पहली बार कब दी गई? तो 1861 के अधिनियम के तहत। इन तीनों को याद करना है, ठीक है। भारतीय प्रतिनिधि को शामिल किया जाएगा कानून बनाने में, विभागीय प्रणाली की शुरुआत और वाइसरॉय को अध्यादेश जारी करने की शक्ति। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यों में पंचायतों का चुनाव कराया जाता है? तो ये भी एक काफी अच्छा क्वेश्चन है। पंचायती राज को लेकर के लगातार क्वेश्चन बनते हैं, खास तौर पर जो 243 वाला आर्टिकल है, क्योंकि इसके अलग-अलग आर्टिकल्स हैं, किस आर्टिकल में क्या बात कही गई है वो आपसे पूछा जाता है। अगर हम इस प्रश्न की बात करें, प्रश्न में पूछा है पंचायत का चुनाव कौन से आर्टिकल के तहत होता है। अब आपको यहां पर एक चीज याद होनी चाहिए, आपको पता होना चाहिए पंचायत के चुनाव के बारे में। पंचायत के चुनाव का फैसला कौन लेता है कि चुनाव कब करवाए जाएंगे, ये फैसला लेती है राज्य सरकार, ठीक है। और चुनाव करवाता कौन है, दोनों अलग-अलग चीजें हैं। जैसे अगर हम बात करें विधानसभा चुनाव की, लोकसभा चुनाव की, ये फैसला चुनाव आयोग लेता है, ठीक है, इसमें सरकार फैसला नहीं लेती। लेकिन पंचायत के चुनाव कब होंगे ये फैसला राज्य सरकार लेती है। और चुनाव करवाता कौन है, करवाता है राज्य निर्वाचन आयोग। जो राज्य निर्वाचन आयोग होता है वो पंचायत के चुनाव को करवाता है। और राज्य निर्वाचन आयोग का गठन आर्टिकल 243 के के तहत किया जाता है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 243 के, ठीक है। इसको आपने याद करना है क्योंकि यही पंचायतों के चुनाव करवाता है। एक क्वेश्चन बनता है, पंचायतों में जो आरक्षण दिया जाता है वो कौन से आर्टिकल के तहत है? तो 243 डी जो है ये पंचायतों में आरक्षण से संबंधित है। क्वेश्चन बनता है, पंचायत की अवधि 5 वर्ष के लिए होती है, ये किस में बताया गया है? 243 ई में बताया गया है पंचायतों की अवधि के बारे में। पंचायत जो सदस्य बनेंगे उनके लिए योग्यताएं क्या-क्या हैं, तो इनकी योग्यताएं 243 एफ में बताई गई है। पंचायत के कार्य क्या-क्या होंगे ये 243 जी में बताया गया है। और पंचायतों के लिए वित्त आयोग का गठन ये बताया गया है 243।
आई में। इसको आपने याद करना है, ये क्वेश्चन आपके बनते हैं। पंचायत को लेकर के जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं आपसे लगातार पूछे जाते हैं, आपको इनको ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत में संविधान सभा के गठन का विचार सबसे पहले किसने रखा था? तो संविधान सभा के गठन का विचार सर्वप्रथम एम एन रॉय के द्वारा 1934 में रखा गया था। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन बनेगा, अगर कांग्रेस ने पहली बार आधिकारिक तौर पर संविधान सभा की मांग कब करी? तो कांग्रेस ने पहली बार ये 1935 में करी, ठीक है। तो पहली बार विचार किसने रखा? एम एन रॉय ने। अवशिष्ट शक्तियों का केंद्र में निहित होने का सिद्धांत भारतीय संविधान में किस देश से लिया गया है? तो देखिए, भारत के संविधान में अवशिष्ट शक्तियां किसमें निहित होंगी? केंद्र में निहित होंगी, जो स्पेशल पावर्स हैं, ठीक है। ये हमने कनाडा के संविधान से लिया है। आप जानते हैं हमने संघीय व्यवस्था को कहां से अपनाया है? संघीय व्यवस्था हमने कनाडा से अपनाई है। कैसी व्यवस्था है कि शक्तियों का बंटवारा केंद्र और राज्यों में किया जाएगा और जो अवशिष्ट शक्तियां होंगी, जो स्पेशल पावर्स होंगी, वो किसको दी जाएंगी? केंद्र को दी जाएंगी। तो संघीय व्यवस्था हमने कनाडा से ली है। अगर आपसे पूछा होता संसदीय व्यवस्था हमने कहां से ली है, तो संसदीय और संघीय दोनों अलग-अलग हैं। संसदीय व्यवस्था हमने ब्रिटेन से ली है, संघीय व्यवस्था हमने कनाडा से ली है। संघीय व्यवस्था के अनुसार क्या होता है, दोनों में शक्तियों का विभाजन होगा और केंद्र सशक्त होगा, ठीक है। नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त के शत्रुओं के विरुद्ध चाणक्य ने जो चालें चली उनकी विस्तृत कथा निम्न में से किसमें मिलती है? तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आपसे हर बार इस तरीके से आता था कि बताइए इस किताब का रचयिता कौन है या इस किताब में चंद्रगुप्त मौर्य को क्या बोला गया है। अब उसने थोड़ा सा किताब का जो कंटेंट है उसको लेकर के क्वेश्चन बना दिया कि ये जो किताब है लिखी किसके ऊपर गई है। तो देखिए, जो किताब है मुद्रा राक्षस, इस किताब को विशाख दत्त के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। और इस किताब की मूल विषय वस्तु क्या है? इस किताब में मौर्य काल के बारे में जानकारी मिलती है। चंद्रगुप्त मौर्य के काल में किस तरीके की चालें चली गई, किस तरीके से षड्यंत्र करते गए वहां पर, चाहे विद्रोही हो चाहे चाणक्य की तरफ से हो, उन सब की विस्तृत जानकारी हमें मुद्रा राक्षस से मिलती है। क्वेश्चन बनता है तो आपको इसको याद करना है, ठीक है। मुद्रा राक्षस का लेखक कौन है? विशाख दत्त है। बहुत बार ये किताब भी पेपर में पूछी गई है। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, मुद्रा राक्षस में चंद्रगुप्त मौर्य को क्या बोला गया है? तो चंद्रगुप्त मौर्य के लिए इसमें वृषल शब्द का इस्तेमाल यहां पर किया गया है। यह क्वेश्चन भी पेपर में बन जाता है, इसको भी ध्यान रखना है, पूछा जाएगा। नेक्स्ट है हमारा, हड़प्पा लिपि में बड़े आकार के दस चिन्हों वाला एक शिलालेख कहां से प्राप्त हुआ है? तो ये भी एक नया क्वेश्चन है, पेपरों में पूछा जाने लगा है। हड़प्पा लिपि का बड़े आकार का दस चिन्हों वाला एक शिलालेख हमें धौलावीरा गुजरात से मिला है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। धौलावीरा आपके गुजरात में है। 2021 में इसे यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था, तो काफी इंपॉर्टेंट जगह है। ठीक है, यहीं से हमें यह शिलालेख मिला है। क्वेश्चन बनता है, हड़प्पा लिपि यानी सिंधु घाटी की लिपि कैसी है? तो यह अज्ञात है, इसको अभी तक पढ़ा नहीं गया है। ठीक है, पूछी जाती है किस तरीके से लिखी जाती है, तो ये आपकी पहली लाइन में जैसे राइट टू लेफ्ट लिखी जाती है और फिर आपकी इधर से इधर लिखी जाती है, तो इस तरीके की लिपि लिखी गई है। ठीक है, लेकिन कैसी है अभी तक इसको पढ़ा नहीं गया है। धौलावीरा को लेकर के आपसे दो तीन क्वेश्चन बनते हैं। धौलावीरा जैसे मैंने आपको बोला 2021 में इसे यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन, धौलावीरा अपने जल प्रबंधन के लिए काफी ज्यादा फेमस है। यहां से हमें उच्च कोटि की जल प्रबंधन सिस्टम जो ड्रेनेज सिस्टम है वो देखने को मिला है। तीसरा, धौलावीरा सिंधु घाटी सभ्यता का एकमात्र नगर है जो तीन भाग में विभाजित है। इसको भी आपने याद करना है, एकमात्र नगर जो तीन भागों में विभाजित है। इसके अलावा धौलावीरा को लेकर के चौथा क्वेश्चन बनता है, हमें खेल का मैदान कहां से मिला है? तो खेल का मैदान भी हमें धौलावीरा से ही मिला है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति वाले स्तंभ पर निम्नलिखित में से किसका लेख मिलता है? तो प्रयाग प्रशस्ति लेख ये किसका है? ये हरिसेन का है। ठीक है, किसके बारे में जानकारी देता है? ये हमें समुद्रगुप्त के बारे में जानकारी देता है और इसके ऊपर अपना एक लेख जहांगीर के द्वारा भी लिखवाया गया है। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, समुद्रगुप्त की विजयों की जानकारी हमें यहीं से मिलती है, प्रयाग प्रशस्ति लेख से। खजुराहो मंदिर का संबंध किस धर्म से है? तो इस मंदिर के बारे में भी हमने कुछ दिन पहले बात करी थी, जो हमारी दृष्टि जीके फैक्ट वाली सीरीज है। खजुराहो मंदिरों का निर्माण किसने करवाया था? चंदेल राजाओं ने करवाया था। और कौन सा राजा, अगर पर्टिकुलर नाम पूछ लिया जाए, जितने यहाँ पर काफी ज्यादा मंदिरों का निर्माण कराया, क्योंकि यहाँ पर ढेर सारे मंदिर हैं, तो काफी सारी सदियां इसको बनाने में लगी हैं, लेकिन अगर एक राजा का नाम पूछा जाएगा तो चंदेल राजा धंग के द्वारा इनका निर्माण करवाया गया। इसने ज्यादातर मंदिर यहाँ पर बनवाए। हालांकि आपसे पर्टिकुलर राजा का नाम नहीं पूछा गया है अभी तक, सिर्फ पूछा जाता है खजुराहो मंदिरों का निर्माण किसने करवाया, चंदेल राजाओं ने करवाया। सिर्फ आपको इतना याद करना है, नौवीं से ग्यारहवीं शताब्दी के बीच में माना जाता है इन मंदिरों का निर्माण। यह आपके किस धर्म से संबंधित है? तो यह आपके हिंदू धर्म और जैन धर्म से संबंधित है। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है एक और चीज, खजुराहो मंदिर है कहाँ? ये आपके मध्य प्रदेश में पड़ते हैं। नेक्स्ट है, गुलरुखी शीर्षक से फारसी कविताएं लिखने वाला सुल्तान कौन था? तो गुलरुखी शीर्षक से या गुलरुखी नाम से फारसी कविताएं कौन लिखता था? ये लिखता था सिकंदर लोदी। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, सिकंदर लोदी लोदी वंश का दूसरा शासक था। चौदह सौ उन्नबे से लेकर पंद्रह सौ सत्रह तक ये दिल्ली का सुल्तान रहा था। इसको लेकर दो तीन बातें पूछी जाती हैं, उनको नोट कर लीजिए। पहली बात तो यही है, गुलरुखी नाम से फारसी में कविताएं लिखता था। दूसरा, भूमि मापन के लिए इसने गजे सिकंदरी का इस्तेमाल शुरू किया। तीसरा, इसने राजधानी को आगरा में बनाया। ठीक है, आगरा राजधानी कौन लेकर गया? दिल्ली सल्तनत की सिकंदर लोदी लेकर गया। नेक्स्ट है हमारा, निम्न में से किसने अंग्रेजी स्वर्ण मुद्रा को भारत में कानूनी मुद्रा घोषित किया था? तो देखिए, अंग्रेजी स्वर्ण मुद्रा या कहीं पर है सिर्फ अंग्रेजी मुद्रा, तो दोनों को याद कर लीजिए। अंग्रेजी मुद्रा को भारत में कानूनी मुद्रा घोषित किया था लॉर्ड कर्जन ने। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। कर्जन के द्वारा अठारह सौ निन्यानवे में जो ब्रिटिश करेंसी होती है पाउंड, इसको भारत में मान्य घोषित कर दिया गया था और इसके द्वारा एक पाउंड की कीमत पंद्रह रुपए वहां पर घोषित की गई थी। तो इसको भी आपने याद करना है। ब्रिटिश मुद्रा को भारत में कानूनी मुद्रा किसने बनाया? कर्जन ने बनाया। ठीक है, कब बनाया? अठारह सौ निन्यानवे में। नेक्स्ट है, वुमेन्स इंडिया एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? तो देखिए, विमेंस इंडिया एसोसिएशन, इसकी स्थापना एनी बेसेंट करती हैं। उन्नीस सौ सत्रह में इसकी स्थापना मद्रास में की जाती है। यही तीन क्वेश्चन बनते हैं इसको लेकर के, किसने करी, कब करी, कहां करी। ठीक है, नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय कहां स्थित है? तो एफ ए ओ की बात हो रही है, इसका हेडक्वार्टर आपके इटली के रोम में है और इसकी स्थापना सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस में करी गई थी। तो स्थापना, हेडक्वार्टर दोनों आपको याद करने हैं। गोलकुंडा का किला किस राज्य में स्थित है? तो गोलकुंडा का किला काफी ज्यादा फेमस है, ये आपके तेलंगाना में है वर्तमान में। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। जय संहिता के नाम से विख्यात हुआ, इनमें से कौन सा ग्रंथ है जो जय संहिता के नाम से जाना जाता है? सही आंसर है हमारा महाभारत। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, देखिए महाभारत का जो पूर्व नाम है वो जय संहिता ही बोला जाता है। शुरुआत में महाभारत में अट्ठासी सौ यहां पर श्लोक थे। जब इसमें अट्ठासी सौ श्लोक थे तो इसे जय संहिता बोला जाता था। बाद में इसमें श्लोकों की संख्या और बढ़ती गई, श्लोकों की संख्या हो गई चौबीस हजार। जब इसमें चौबीस हजार श्लोक हो गए तो इसे भारत बोले जाने लगा। फिर श्लोकों की संख्या एक लाख के पार हो गई और इसे महाभारत बोला जाने लगा, या फिर सतसहस्त्री संहिता भी इसे बोला जाने लगा। तो इसको आपने याद करना है। ठीक है, जय संहिता भी किसका नाम है? महाभारत का नाम है। क्वेश्चन बनता है, महाभारत का संकलन किसने किया था? तो इसे संकलित किया था वेद व्यास ने। इनका नाम भी आपने याद करना है। ठीक है, किसने किया था? वेद व्यास ने किया था।
एक और क्वेश्चन बनता है, अंतिम रूप से किस काल में आकर महाभारत संकलित हुई? अंतिम रूप से यह गुप्त काल में संकलित हुई, क्योंकि शुरुआत वेदव्यास ने करी थी, लेकिन टाइम टाइम पर इसमें अपडेट होते गए, चेंजेस होते गए, श्लोक जुड़ते गए, अंतिम रूप से इसे संकलित गुप्त काल में किया गया था। इसको भी आपने याद करना है, ठीक है। जो महाभारत है ये दुनिया का सबसे बड़ा महाकाव्य है, इसको भी पूछा जाता है दुनिया का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन है? महाभारत है, ठीक है। इसमें कुल पर्व कितने हैं? 18 पर्व हैं। इसमें अलग-अलग पर्व है ना, वन पर्व है, भीष्म पर्व है, तो अलग-अलग इसमें पर्व हैं, कुल 18 पर्व इसमें शामिल हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन और बनता है जैसे गीता को लेकर के, तो जो गीता है भगवत गीता, वो महाभारत का ही एक पार्ट है। जैसे मैंने बोला कि इसमें 18 पर्व होते हैं, इन्हीं 18 पर्वों में से एक पर्व है छठा पर्व, जिसका नाम है भीष्म पर्व। तो जो भगवत गीता है वो इसी भीष्म पर्व का भाग है। क्वेश्चन बन सकता है गीता महाभारत के कौन से पर्व का भाग है? भीष्म पर्व का, जो कि छठवां पर्व है, ठीक है। अवतारवाद का सबसे पहला उल्लेख भी हमें भगवत गीता में मिलता है, इसको भी आपने याद करना है, ठीक है। नेक्स्ट है, राज्यसभा की सर्वप्रथम बैठक कब हुई थी? तो राज्यसभा की पहली बैठक, बैठक से पहले इसका गठन करवा लेते हैं। राज्यसभा का गठन कब हुआ अगर ये पूछेगा, 3 अप्रैल 1952 को इसका गठन किया गया था, ठीक है। तो ये तो गलत हो जाएगा क्योंकि यहां पर क्या था, गठन था। इसकी पहली बैठक की बात हो रही है, राज्यसभा की पहली बैठक 13 मई 1952 में हुई थी। ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। तो अगर आपसे गठन पूछेगा तो गठन बताएंगे आप 3 अप्रैल, और अगर पहली बैठक पूछेगा तो बैठक आप बताएंगे 13 मई। दोनों को आपने याद करना है, दोनों की डेट्स आपसे पूछी जाती हैं। भारत में पोलो खेल का प्रचलन किसने किया था? तो पोलो का प्रचलन भारत में किसने किया? इसे चौगान बोला जाता है, ठीक है। वही खेल जिसको खेलते हुए कुतुबुद्दीन ऐबक घोड़े से गिर गया था और मर गया था। तो भारत में पोलो खेल का प्रचलन तुर्कों ने किया था। आप जानते हैं जो ऐबक था ये भी तुर्क था, जो गौरी था वो भी तुर्क था, उसी का गुलाम था ऐबक। भारत में जो मुस्लिम शासन स्थापित होता है वो तुर्कों से ही होता है, तो इन्हों के ही द्वारा पोलो खेल का प्रचलन भारत में किया गया। किसके द्वारा? तुर्कों के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट है, भारतीय संघवाद को सहकारी संघवाद किसने कहा था? यह भी एक रिपीटेड क्वेश्चन है, बहुत बार आता है पेपर में। भारतीय संघवाद को सहकारी संघवाद जी ऑस्टिन के द्वारा कहा गया था, ठीक है। और भारतीय संघवाद को अर्ध परिसंघीय संघवाद ये कहा था के सी विहर ने। तो दोनों का नाम आपने याद करना है, ठीक है। निम्नलिखित राज्यों के युग्मों में से किसको राज्यसभा में समान प्रतिनिधित्व मिला हुआ है? अब देखिए राज्यसभा की सीटों की बात हो रही है और पूछा गया है किन दो कॉम्बिनेशन ऐसे जिनके सेम सेम सीटें हैं राज्यसभा में। सही आंसर है उपयुक्त सभी, ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। देखिए आंध्र प्रदेश और आपका मध्य प्रदेश, इन दोनों में राज्यसभा की 11-11 सीटें हैं, ठीक है।
उड़ीसा और राजस्थान, इन दोनों में राज्यसभा की 10-10 सीटें हैं। बिहार और बंगाल, इन दोनों में राज्यसभा की 16-16 सीटें हैं। तो ये तीनों में ये जो कॉम्बिनेशन है इनमें समान सीटें हैं, इसको आपने याद करना है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम अलग कॉम्बिनेशन की बात करें तो आंध्रा, मध्य प्रदेश और साथ में गुजरात, गुजरात में भी 11 ही सीटें हैं, ठीक है। असम, पंजाब और तेलंगाना, इन तीनों में 7-7 सीटें हैं, कई बार कॉम्बिनेशन पूछ लिए जाते हैं। हरियाणा और छत्तीसगढ़, इन दोनों में 5-5 सीटें हैं। हिमाचल, दिल्ली और उत्तराखंड, इनमें 3-3 सीटें हैं राज्यसभा की। इन कॉम्बिनेशन को याद कर लीजिए, आपको पेपर में पूछे जाते हैं और आपको इससे इजीली भी याद हो जाएंगे कौन किसके साथ ग्रुप में आता है, ठीक है। नेक्स्ट है, बलबन द्वारा शुरू किए गए सिजदा और पैबौस को किसने समाप्त किया था? तो सिजदा और पैबौस की जो प्रथाएं थी, जो नियम लागू किए थे, वो बलबन ने किए थे। क्वेश्चन है इसको खत्म किसने किया, काफी इंपॉर्टेंट है, पहले भी हम इसको देख चुके हैं, काफी बार ये रिपीट भी पेपर में हुआ है कि इन प्रथाओं को शुरू किसने किया था। शुरू किया था बलबन ने, ठीक है। सिजदा प्रथा क्या थी कि आपको जाना है सुल्तान के आगे जाकर आपको पूरा झुककर सुल्तान को प्रणाम करना है, ठीक है। और पैबौस क्या था कि आपको सुल्तान के पैरों को वहां पर जाकर चूमना है। तो सिजदा और पैबौस इसे खत्म किया था शाहजहां ने। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य का जनसंख्या घनत्व भारत में सबसे कम है? तो जनसंख्या घनत्व की बात है कि सबसे कम कहां का है। सिक्किम को आपने टिक नहीं करना है, सिक्किम में सबसे कम जनसंख्या है। अगर सिर्फ जनसंख्या के बारे में पूछेगा सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य, तब हो जाएगा सिक्किम। यहां पर जनसंख्या घनत्व की बात है, सही उत्तर है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में भारत में सबसे कम जनसंख्या घनत्व है। सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व कहां है? अगर हम क्वेश्चन को उल्टा कर दें तो सबसे ज्यादा बिहार में है, ठीक है। सबसे ज्यादा पॉपुलेशन उत्तर प्रदेश में है, सबसे कम कहां है? सिक्किम में है। इसी प्रकार सबसे ज्यादा लिंग अनुपात कहां है? तो सबसे ज्यादा लिंग अनुपात केरल में है। सबसे कम कहां है? हरियाणा में है, ठीक है। सबसे ज्यादा साक्षरता कहां की है? साक्षरता में भी केरल है। सबसे कम कहां की है? बिहार की है। सबसे ज्यादा दशकीय वृद्धि दर कहां हुई थी? ये हुई थी मेघालय में। और सबसे कम दशकीय वृद्धि दर कहां हुई थी? ये हुई थी नागालैंड में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 2011 की जनगणना को लेकर के। कोशिश करेंगे आने वाले कुछ दिनों में 2011 की जनगणना के जितने डेटा हैं उन सबको एक प्रॉपर वे में और सिस्टमेटिक तरीके से कवर करके हम उसको यहाँ पर कवर करेंगे, जिससे आपके जो सारे डाटा यहाँ से पूछे जाते हैं, क्योंकि हर एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन आपकी जनगणना को लेकर आ रहे हैं। तो कोशिश करेंगे जल्द इसके वीडियो को अपलोड करने की, ताकि आपके 2011 के जो सारे डाटा हैं, सारी जातियों को लेकर के, धर्मों को लेकर के, पूरे जनगणना को लेकर के एक सिंगल वीडियो में कवर करने की।
नेक्स्ट है, समष्टि अर्थशास्त्र यानी मैक्रो इकोनॉमिक्स के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो देखिए मैक्रो इकोनॉमिक्स इसका जनक किसको माना जाता है? जॉन मेनार्ड कीन्स को माना जाता है इसका जनक। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगी। ये तो है मैक्रो इकोनॉमिक्स। एक होती है व्यष्टि अर्थशास्त्र जिसको बोला जाता है माइक्रो इकोनॉमिक्स। ये कैसा है? मैक्रो है। माइक्रो इकोनॉमिक्स की अगर बात करेगा, माइक्रो इकोनॉमिक्स का पिता अल्फ्रेड मार्शल को बोला जाता है, ठीक है। और अगर सिर्फ अर्थशास्त्र का जनक पूछेगा, माइक्रो को हटा दीजिए, मैक्रो को हटा दीजिए, सिर्फ अर्थशास्त्र का जनक, तब आप एडम स्मिथ का नाम बताएंगे। इनको आपने याद करना है, तीनों क्वेश्चन आपसे पेपर में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा जो हमारी सीरीज है TOP Gk MCQ सीरीज, जिसमें हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को यहाँ पे कवर करते हैं पूरी डिटेल के साथ। उम्मीद है आपको आज का वीडियो यहाँ पर पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.